हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब हमारे लेक्चर्स फॉलो कर रहे हैं, घर जाके अच्छे से नोट्स बना के अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं, सारे MCQs कर रहे हैं। तो आज हम growth and development पे हमने जहाँ स्टॉप किया था वहीं से कंटिन्यू करते हैं। Today is last topic for growth and development and इसमें हल्का सा थ्योरेटिकल टॉपिक है, रिलेटेड टू साइकोलॉजी है। तो आज हम पढ़ेंगे theories of growth and development and it is a very important topic. बहुत बार क्वेश्चंस आए हुए हैं और हल्के से डिफिकल्ट क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो बहुत ध्यान से सुनेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम स्टार्ट करते हैं psychosocial development. जब बच्चे की डेवलपमेंट स्टार्ट हुई तो बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी तरह की थ्योरीज दी रिलेटेड टू कि सोशली कैसा बच्चा डेवलप करेगा, सेक्सुअली कैसा डेवलप करेगा, इंटेलेक्चुअली कैसा डेवलप करेगा, मॉरल वैल्यूज कैसी होंगी, गॉड पे उसका बिलीफ कैसा होगा, स्पिरिचुअल डेवलपमेंट कैसी होगी। तो यही थ्योरीज के बेसिस पे हम ये चैप्टर कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास है psychosocial development. Psychosocial development was given by Erikson. ये हमें याद रखना है क्योंकि बहुत बारी पूछा जाएगा according to Erikson's theory of psychosocial development. इसकी 8 स्टेजेस हैं, बट चिल्ड्रन में इसकी 5 स्टेजेस ही हम पढ़ेंगे। तो हर स्टेज में क्या है, बच्चे का एक कॉन्फ्लिक्ट है। सोशल हम समझ गए, सोसाइटी, तो बच्चे का एक कॉन्फ्लिक्ट है अपने आप से और सोसाइटी से। अगर वो उस कॉन्फ्लिक्ट को ओवरकम कर जाता है तो ही और she reaches the next stage. तो क्या लिखेंगे हम? At every stage child has a conflict with self and society. तो अगर इस स्टेज को वो ओवरकम कर जाता है तो वो नेक्स्ट स्टेज पे पहुंचता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्टेजेस। सबसे पहली स्टेज इसकी होती है ट्रस्ट एंड मिसट्रस्ट। ये होता है birth to 1 year, that is the period of infancy. इसमें ये देखा जाता है। इसमें क्या होता है कि बच्चा अपने केयर गिवर को और पेरेंट्स को फुल ट्रस्ट करता है फॉर his और हर बेसिक नीड्स, कि जब भी मेरा डायपर गंदा हो जाएगा तो वो बदलेंगे, या जब मुझे भूख लगेगी तो मुझे दूध देंगे, विदाउट मी सेइंग एनीथिंग, क्योंकि वो बोल नहीं पाता। बट कभी भी पेरेंट्स या केयर गिवर्स उसकी बेसिक नीड्स पूरी नहीं कर पाते, that is the time he develops mistrust. So he trusts the parents and caregivers for basic needs, and if needs are not met, he develops mistrust. अब इससे ऊपर वो नेक्स्ट स्टेज पे आ जाता है जिसे बोलते हैं ऑटोनॉमी एंड शेम।
इसे 1 to 3 years की स्टेज होती है ये। तो इसमें बच्चे ना सारा काम खुद करना चाहते हैं, खुद ही खाना खाना चाहते हैं, खुद ही नहाना चाहते हैं, सब कुछ खुद करना चाहते हैं। तो this is the stage जहाँ उनमें ऑटोनॉमी पैदा हो रही है कि हम खुद करेंगे। बट कई बारी जब वो खुद करने के चक्कर में काम गलत हो जाता है तो बच्चा शेमफुल फील करता है, शाय हो जाता है। उससे जैसे ग्लास टूट गया तो कॉर्नर में जाके दुबक के बैठ जाएगा, शाइनेस वाली स्टेज आ जाएगी। तो this is the 1 to 3 year stage जो देखने को मिलती है टॉडलर्स में। This age group is toddlers. इधर ही हम टेरेबल 2 की बात करते हैं। टेरेबल 2 क्या होता है कि बच्चे बहुत शैतान होते हैं। टेरेबल 2 यानी 2 साल के बच्चे। तो इस स्टेज में वो क्योंकि ऑटोनॉमी डेवलप कर रहे हैं, इंडिपेंडेंस चाह रहे हैं, तो gains self control, developing autonomy and increasing independence, सब काम खुद करना है। बट अगर गलती से they are unable to succeed in this autonomy, then they feel shame and shyness. ये हमने एग्जाम्पल के साथ देख लिया। अब इस स्टेज को वो ओवरकम कर देते हैं। इस स्टेज के ना दो नाम भी हैं। This stage को कुछ लोग होप बोलते हैं कि बच्चा is hopeful, कि मेरे माँ बाप मेरा काम करेंगे। So this is the stage of hopefulness, कि बच्चा is very hopeful कि माँ बाप मेरा काम पूरा करेंगे। ऑटोनॉमी एंड शेम क्या है? ये है विल. बच्चा बहुत स्ट्रांगली विलफुली बिलीव करता है कि मैं ये खुद करूंगा, कुछ भी हो जाए ये काम मैं खुद करूंगा। तो this is the stage of will. हमारी नेक्स्ट स्टेज आती है इनिशिएटिव एंड गिल्ट। इस स्टेज को कुछ लोग बोलते हैं पर्पस। पर्पस क्या है? ये प्री स्कूल बच्चों में देखने को मिलती है। बच्चा बहुत एनर्जेटिक होता है, प्लेफुल होता है, इमेजिनेटिव होता है। He knows कि मेरा पर्पस है कि आज मुझे ये काम खत्म करना है, आज मुझे ये गेम खेलनी है। He knows his purpose. But sometimes अगर वो अपनी चीज़ को ओवर स्टेप कर लेता है कि आज तो मैं ये करके रहूँगा, बट मम्मी पापा मना कर रहे हैं, स्टिल he over steps it, तो उसे गिल्टी फीलिंग आने लगती है। He engages himself in energetic play, active imagination, but अगर वो अपनी लिमिट्स को ओवर स्टेप कर लेता है तो वो गिल्टी फील करने लगता है। एक इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं कि वो इमेजिनेटिव प्ले कर रहा है कि आज किचन है, किचन में हम खाना बना रहे हैं, बट वहीं पे मम्मी बोल रही है बेटा गैस मत जलाना, गैस के पास मत आना, बट he over steps it, तो वो गिल्ट फील करता है। जो पहले वाला बच्चा था वो शाय होता है, शर्म आती है उसे, बट इस बच्चे को गिल्टी फीलिंग आती है कि हाँ मैंने कुछ गलत किया है। So this is initiative and guilt. Next stage आती है इंडस्ट्री एंड इंफीरियरिटी। तो ये 6 to 12 years, that is the school age में देखने को मिलती है। इसमें क्या है, बच्चा स्किल्स डेवलप कर रहा है। This is the age of This is the stage of skill development. तो वो स्कूल में एक्टिवली एंगेज होता है, एक्टिविटीज करता है, स्पोर्ट्स में एंगेज होता है, प्रोजेक्ट्स में एंगेज होता है। बट अगर उधर वो सक्सेसफुल नहीं होता तो वो इंफीरियर फील करता है। Supposing he is very interested कि वो बैडमिंटन मैच खेल रहा है, वो ट्राई करता है जीतने का, दो बार ट्राई करता है, तीन बार ट्राई करता है, वो एस्टैब्लिश नहीं कर पाता वो जीत, तो he start feeling inferior. If he is not able to achieve sense of accomplishment then he feels inferior. तो ये हो गई अब इंफीरियरिटी की स्टेज, गिल्ट की स्टेज चली गई और अब वो अपने आप में ही इंफीरियर फील करने लगता है, उसे लगता है मेरी ही किसी प्रकार से गलती है। नेक्स्ट स्टेज आती है आइडेंटिटी वर्सेस रोल डिफ्यूजन। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेज है, ये अर्ली एडोलसेंस, यंग एडल्ट्स में देखने को मिलती है। इसमें क्या होता है कि बच्चे एक अपने पीयर ग्रुप में अपनी एक जगह बनाने की कोशिश करते हैं कि भाई चार जनों का ग्रुप है तो मेरी एक सेल्फ इम्पोर्टेंस है, but at times children fail to do that, तो वो अलग से हो जाते हैं, तो उधर they lose what they are. So they figure who they are and their place in the world. Success makes individuals well adjusted and mature, but अगर वो फेल हो जाते हैं तो आइडेंटिटी डिफ्यूज हो जाती है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेज है। Once the identity diffuse, this is the time when उन्हें साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होने लग जाते हैं। इसलिए हम उन्हें इस पूरी थ्योरी को साइकोसोशल थ्योरी बोलते हैं कि सोशल एस्पेक्ट से हमारी साइकी कैसे रिलेटेड है। नेक्स्ट आती है इंटीमेसी एंड सेल्फ एब्जॉर्प्शन। इसे स्टेज ऑफ लव बोलते हैं बहुत लोग। This comes in the late adolescence where जो बच्चा होता है बड़ा, late adolescent, I mean the age of 15 to 19 years, जहाँ पे वो अटैचमेंट फील करते हैं, लव फील करते हैं अपने पीयर ग्रुप से। कुछ लोग प्रपोज भी करते हैं, बट बहुत बार रिजेक्ट होने के बाद वो अपने आप को साइकोसोशल आइसोलेशन में ले जाते हैं। So this is again a very important stage. तो जहाँ पे प्यार हो जाता है हमें और वो प्यार पूरा नहीं होता तो हम आइसोलेशन में चले जाते हैं। So this is the stage of intimacy. First we feel intimacy, if we are not successful तो हम एक आइसोलेशन में चले जाते हैं, अपना अलग से रूम में बैठे हुए हैं, कुछ कुछ कर रहे हैं, पेरेंट्स से भी बात नहीं कर रहे। So this is this stage. तो ये थी 6 स्टेजेस एरिक्सन की, जिसे हम बोलते हैं psychosocial. We've learned infancy की स्टेज, उसके बाद आई अपनी autonomy, shame, then initiative, guilt, industry inferiority, identity, role diffusion and intimacy versus isolation. बाकी की 2-3 स्टेजेस जो है वो हम आगे साइकोलॉजी में पढ़ेंगे। तो this is done with the Erikson theory. अच्छे से याद रखना है, इस पे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। सिंपल हमने डिवाइड किया है फर्स्ट स्टेज में, इन्फेंट में, then toddler, pre school, school, early adolescent, late adolescent, ठीक है।
नेक्स्ट स्टेज आती है psychosocial theory. This is the sexual development theory जो दी गई है कि बच्चों में सेक्सुअल डेवलपमेंट कैसे कैसे प्रोग्रेस करती है। So again this is a very important and a very famous theory. This is given by Sigmund Freud. बहुत सबने नाम सुना होगा because बहुत फेमस थ्योरी है। ये तीन चीजों पे बेस्ड होती है, इड, आईडी इड, ईगो या सुपर ईगो। इड क्या होता है? अनकॉन्शियस होता है। This is the unconscious place in our mind. हमें सेटिस्फैक्शन और ग्रेटिफिकेशन चाहिए, हमें और कुछ नहीं पता, ठीक है। This is unconscious. क्या समय सही है, क्या मॉरली सही है, क्या मुझे थोड़ी देर वेट करना चाहिए? नहीं, इड को कुछ नहीं पता। Id is unconscious part of psyche and it is based on gratification and satisfaction. Next आता है ईगो। ईगो थोड़ा थोड़ा समझने लगता है। Ego works by reason. उसे चाहिए gratification, satisfaction, but he knows कि अभी टाइम सही नहीं है, मैं थोड़ी देर वेट कर लेता हूं। So he waits for the gratification and satisfaction to avoid negative consequences. Super ego क्या है? सुपर ईगो पर्पस ड्रिवन होता है, इसे परफेक्शन चाहिए होता है, इसे मॉरल वैल्यूज पता है। If he feels कि मेरी इस सेटिस्फैक्शन से मॉरली या सोसाइटी is unacceptable, तो वो नहीं करेगा उस चीज से अपनी ग्रेटिफिकेशन या सेटिस्फैक्शन। तो it incorporates value and morals of the society. Id, ego, super ego, इस पे ये थ्योरी बेस्ड है। तो आते हैं अब इसके क्या क्या है। Firstly, first stage is oral stage. Oral stage होती है इन्फेंसी में, यानी अप टू 1 ईयर। इस स्टेज में क्या होता है कि बच्चे का प्लेजर सेंटर, इसमें हर स्टेज पे एक प्लेजर सेंटर बताया गया है कि कहाँ पे प्लेजर सेंटर होता है जिससे सेटिस्फैक्शन एंड ग्रेटिफिकेशन मिलती है। तो इसमें प्लेजर सेंटर होता है बच्चे का माउथ इन्फेंसी में। That's why बच्चे की जो सारी ग्रेटिफिकेशन, सारी सेटिस्फैक्शन है वो मिलती है nursing से, यानी ब्रेस्ट फीडिंग से। Even up to 1 year, few kids prefer to breastfeed the mother continuously because their pleasure center is the mouth. Next stage पे आते हैं। नेक्स्ट स्टेज है एनल स्टेज। ये टॉडलर्स में देखने को मिलती है, that is 1 to 3 years. इधर प्लेजर सेंटर होता है एनस। पूरा उनका कंसंट्रेशन होता है कि बॉडीली फ्लूइड्स का कंट्रोल कैसे हो, या तो उन्हें ग्रेटिफिकेशन सेटिस्फैक्शन मिलती है कंट्रोल करके या एक्सपेल करके, चाहे वो यूरिन हो चाहे वो फीसेस हो। अगर हम जनरल उसमें सोचें तो जब ये बच्चा टॉडलर होता है तो हमारा भी पूरा ध्यान इसी पे होता है, आज पॉटी करी, पॉट पे करी, बाहर करी, सुसु कितनी बार करी, डायपर हट गया या नहीं, है ना। तो भी हम भी इसी चीज़ पे लगे रहते हैं। तो इसका प्लेजर सेंटर है एनस। तो इसे सारी सेटिस्फैक्शन और ग्रेटिफिकेशन कहाँ मिल रही है?
in control of bodily fluids. ठीक है, इस पे क्वेश्चन भी है। तो बॉडीली फ्लूइड्स यानी urine, faeces, bladder control, bowel control. तो ये हो गई एनल स्टेज। नेक्स्ट स्टेज है फैलिक स्टेज। फैलिक स्टेज होती है प्री स्कूल बच्चों में, यानी 3 to 6 years के बच्चों में ये स्टेज आती है। यहाँ इनका प्लेजर सेंटर हो जाता है जेनाइटल्स, बट एक डिफरेंस है एडल्ट के प्लेजर में और बच्चों का प्लेजर सेंटर में। ये जो सेटिस्फैक्शन सीक कर रहे हैं ये with in the family seek करते हैं, क्योंकि अभी ये बाहर मूव करना तो चालू नहीं हुए। तो as a result they get attracted to the opposite sex parent. That means जो बॉयज होते हैं, boys get attached to the mothers and girls get attached to the fathers. पहले सिर्फ ये मदर्स वाला कंसेप्ट था, तो इसे बोलते थे ऑडिपस कॉम्प्लेक्स, बहुत बारी सुना होगा ये टर्म। अब एक और कॉम्प्लेक्स आ गया है जिसे बोलते हैं इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स। इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स यानी girls they get attracted to the father. ठीक है, अब ये स्टेज चली गई। इस स्टेज के बाद आ जाती है लेटेंसी, सेक्सुअल लेटेंसी आ जाती है स्कूल एज में, यानी स्कूल एज हमारी हुई 6 से 12 साल। तो इसमें क्या होता है, डॉर्मेंट स्टेज है, सारे सेक्सुअल इंटरेस्ट रिप्रेस हो जाते हैं, बच्चा पढ़ाई में कंसंट्रेट करता है, स्पोर्ट्स में कंसंट्रेट करता है, एक्टिविटीज में कंसंट्रेट करता है। So this is again a dormant stage. Last stage आ जाती है genital stage, 12 years and till death. This is the stage of sexual awakening, sexual reawakening and pleasure centre बन जाता है। अगेन इसमें प्लेजर सेंटर है जेनाइटल्स, बट इसमें डिफरेंस क्या है फैलिक स्टेज और इस स्टेज में? इधर they seek satisfaction and gratification outside the family, so pleasure is someone outside the family. So this is again genitals is the pleasure centre. तो ये अगेन 6 स्टेजेस हो गई। वेरी सिमिलर एज ग्रुप को डिवाइड किया है, जैसे साइको सोशल थ्योरी में किया था ऐसे इधर स्टेजेस में एज ग्रुप को डिवाइड किया है। तो बहुत ईजी है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। सबसे पहले ओरल स्टेज, माउथ, then हमारी आती है anal stage, bowel bladder control, erogenous zone होता है। फैलिक स्टेज जेनाइटल्स होता है, Oedipus complex, Electra complex. Next latent हो जाता है प्यूबर्टी तक, libido is inactive, sexually inactive हो जाता है child, dormant stage. And lastly death तक सेक्सुअली एक्टिव रहता है एंड डेथ तक genitals are the main pleasure centre.
नेक्स्ट थ्योरी पे आते हैं, इंटेलेक्चुअल एंड cognitive theory. ये जीन पेजेट ने दी है। Again from the point of view of nursing this is a very important theory, क्योंकि कभी भी हमें हमारे पास बच्चे एंगेज्ड होते हैं तो हमें उन्हें किस तरह के टॉयज देने हैं, किस तरह के गेम्स देने हैं, किस तरह की बुक्स देनी है, किस तरह की बातें करनी है, वो डिपेंड करेगा बच्चे का इंटेलेक्चुअल लेवल क्या है। So this is the theory which will help the nurses to give those things to the child and appropriate play में उन्हें एंगेज करें। सो जीन पेजेट की जो इंटेलेक्चुअल cognitive थ्योरी है, it helps the nurses to offer toys, books, pictures, reading according to the development, cognitive development of the child. तो इसमें क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। जैसे क्वेश्चन आएगा कि किस थ्योरी के अकॉर्डिंग नर्स है प्लान करे हेल्थ एजुकेशन, तो अगेन जीन पेजेट, क्योंकि यही बता रहे हैं कि उस बच्चे का इंटेलेक्चुअल लेवल क्या है। अगर मैं कोई हेल्थ एजुकेशन दे रही हूँ, छोटा बच्चा है तो I will give through pictures, I will give through books, but जैसे जैसे बच्चा बड़ा हो रहा है I can give practical demonstration, तो बच्चे को समझ में आएगा। So this is the theory. इसमें अगेन स्टेजेस में डिवाइड किया गया है। पहली स्टेज है सेंसरी मोटर स्टेज। कहने का मतलब है जो इन्फेंट्स होते हैं अप टू 2 इयर्स इन्होंने कंसिडर किया है, coordinating sensory experience and physical actions. कहने का मतलब है कि जो बच्चे सेंसरी एक्सपीरियंस करता है वही उसके लिए मेन होता है, यानी वो झुंझुना सुनता है, हियरिंग उसे एक्सपीरियंस करता है, that is the physical form of experience for him. कुछ खाना नया चखता है, कोई चीज़ नहीं देखता है, ब्राइट लाइट्स देखता है, सॉफ्ट टॉयज से खेलता है। So sensory part is the most important part. तो वही उसका फिजिकल एक्शंस का एक्सपीरियंस है। तो इसमें एक टर्म आती है हमारी ऑब्जेक्ट परमानेंस। इसमें क्वेश्चन आया हुआ है at what age object permanence occurs, तो इसका आंसर है 8 to 12 months. अब ऑब्जेक्ट परमानेंस का क्या मतलब है? अब एक सॉफ्ट टॉय है, अगर कोई छोटा बच्चा है, लाइक 4, 5, 6 महीने का बच्चा है, तो मैंने कहा see this is a toy, फिर मैंने पीछे रख लिया, मैंने कहा गायब, तो he believes मी कि वो जो सॉफ्ट टॉय है वो गायब हो गया। बट 8 महीने के बाद का बच्चा समझने लग जाता है कि ये सॉफ्ट टॉय गायब नहीं हुआ। अगर मैंने उस सॉफ्ट टॉय को तकिए के नीचे छुपा दिया तो उस बच्चे को पता है कि ऑब्जेक्ट को अगर मैं देख नहीं सकता, टच नहीं कर सकता, फिर भी वो तकिए के नीचे है। पर छोटे बच्चे को ऐसा लगता है अगर मैं देख नहीं सकता, टच नहीं करता, तो वो गायब हो गई चीज। तो ऑब्जेक्ट परमानेंस मतलब परमानेंट ऑब्जेक्ट है, अगर मैं उसे देख नहीं पा रहा, सुन नहीं पा रहा, टच नहीं कर पा रहा, पर वो उधर है। सो ऑब्जेक्ट परमानेंस की डेफिनेशन है child starts to know that the object still exists that the object still exists even if the child is not able to touch it or see it. He or she cannot see or touch it. ठीक है, समझ में आ गया ऑब्जेक्ट परमानेंस का मतलब? तो ये आ जाती है 8 to 12 months पे, ये याद रखना है, this is important. Next stage आ जाती है pre operational stage, 2 to 7 years में आती है। ये स्टेज क्या होती है? अब बच्चा एक्सपीरियंस करने लगता है बोलना, उसकी वर्ड की वोकैबुलरी बढ़ गई, इमेजिनेशन बढ़ गई, पिक्चर्स एंड इमेजेस बढ़ गई, तो उसकी थिंकिंग डेवलप होती है वर्ड्स एंड इमेजिनेशन के फॉर्म में, जिसे हम बोलते हैं सिंबॉलिक थिंकिंग। वो रिलेट करने लगता है, अच्छा क्रिसमस है तो ट्री होगा, क्रिसमस ट्री होगा, सांता क्लॉज होगा, पूरी इमेजेस सिंबल्स के फॉर्म में उसके दिमाग में इमेजेस बन जाएंगी। इधर तीन इंपॉर्टेंट टर्म्स आती हैं। First is magical thinking, where the child believes कि अगर मैंने सोचा कि कल मुझे टॉय मिलेगा और बाय चांस उसे कल टॉय मिल गया, तो उसे ऐसा लगता है कि मैंने सोचा था इसलिए मुझे टॉय मिल गया। तो magical thinking means he or she believes that things happen because of his thoughts, because of their thoughts. ठीक है, this is हो गई मैजिकल थिंकिंग कि मैंने ऐसा सोचा था इसलिए ऐसा हुआ। मैंने ऐसा सोचा था कि काश मेरा सॉफ्ट टॉय धुल जाए, बाय चांस मम्मी ने उसे धुलवा दिया, तो मतलब उसने सोचा और ऐसा हो गया। So this is magical thinking. Centration क्या मतलब होता है? सेंटर, सेंट्रेशन मतलब बच्चा एक बार में एक ही एस्पेक्ट कंसिडर कर सकता है अपने एक्शन का। अब बच्चा अगर खेल रहा है, अगर वो साइकिल चला रहा है, तो वो एक ही एस्पेक्ट कंसिडर करेगा कि मुझे साइकिल चलानी है सीधी डायरेक्शन में, पर इस साइड क्या हो रहा है, इस साइड क्या हो रहा है, ऐसे क्या आ रहा है, उसे कुछ नहीं पता। तो centration means he or she considers only one aspects of the situation. ठीक है, मल्टीपल चीज़ें वो सोच नहीं सकता। जैसे हम लोग सोचते हैं ना, हाय ऐसा किया तो ऐसा होगा, वैसा किया तो उसको कैसा लगेगा, फिर उसको कैसा लगेगा, 10 लोगों के बारे में सोच लेते हैं। तो इस एज में ऐसा नहीं होता। Centration, one direction. Animism, animism means animation से वर्ड ड्राइव हुआ है, मतलब बच्चा gives life to inanimate things, जिनमें लाइफ नहीं होती। जैसे वो कंसिडर करता है कि उसकी डॉल जिंदा है, वो पॉटी कर रही है, सुसु कर रही है, नहा रही है, खा रही है। So here the child gives life to inanimate things.
जिनमें लाइफ नहीं है, एग्जाम्पल डॉल्स। तो ये टर्म्स जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इन पे क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो हमें टर्म्स का मीनिंग समझ में आना चाहिए। मैजिकल थिंकिंग, सेंट्रेशन, एनिमिज्म, ये प्री ऑपरेशनल स्टेज में होता है। अब जीन पेजेट की नेक्स्ट स्टेज क्या है? Concrete operational. ये सिंपल है, 7 to 11 years का है। एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग शुरू हो गई। This is the stage where child can play games, puzzles खेल सकता है बच्चा, वर्ड गेम्स खेल सकता है, बोर्ड गेम्स खेल सकता है। सो ये स्टेज में child starts developing reasoning, abstract numbers, उसकी थिंकिंग इंक्रीज हो जाती है। तो इस पे क्वेश्चन आता है कि which stage the child can play puzzles और सॉल्व पजल्स, और at what stage the sister should offer puzzles to the child. So इधर क्वेश्चन आता है। प्री ऑपरेशनल, कॉन्क्रीट ऑपरेशनल, फिर फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज आ जाती है 11 to 15 years, जहाँ पे बच्चे की थिंकिंग और कंसेप्चुअल हो जाती है, लॉजिकली थिंक करने लग जाता है। Now he can sit with his peer group and discuss things कि आज ऐसा हुआ था न्यूज़ में, आज इधर अर्थक्वेक आया है, या आज इस नेता का ये पोल्स हैं, तो he can discuss with his peer group. तो his thinking becomes more logical and more abstract and conceptual. He can take his or her own stand. तो जैसे ये सेंसरी मोटर स्टेज बर्थ से 2 साल तक, उसके बाद ये हो गया, हमने पढ़ा था प्री ऑपरेशनल इनएनिमेट, इसे खाना खिला रहा है, खाना बना रहा है। फिर कॉन्क्रीट ऑपरेशन में हमने पढ़ा था पजल सॉल्व कर सकता है, बोर्ड गेम्स, पिक्चर्स जितनी हम देखेंगे ना, बार बार देखेंगे तो हमें रटने की जरूरत नहीं होगी, हमारे दिमाग में एक चार्ट बन जाएगा कि भाई ये सेंसरी मोटर है, इनएनिमेट ऑब्जेक्ट्स को लाइफ दी हुई है, मैजिकल थिंकिंग है, यहाँ पे देखो बोर्ड गेम्स है। तो क्वेश्चन आएगा तो तुरंत हमारे दिमाग में आएगा, अच्छा ये तो कॉन्क्रीट स्टेज पे था, कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज पे जीन पेजेट की थ्योरी में। एंड फिर यही फॉर्मल जहाँ पे वो अपने पीयर ग्रुप के साथ डिस्कशन कर सकता है। तो पिक्चर्स को याद रखेंगे तो इजी होगा थ्योरीज को याद रखना। I know it is a little difficult, little confusing, but 2-3 बार पढ़ेंगे, 2-3 बार शॉर्ट में पिक्चर्स देखेंगे तो अच्छे से याद हो जाएगा। अब नेक्स्ट दो थ्योरीज हैं स्पिरिचुअल एंड मॉरल, उन्हें शॉर्ट में पढ़ेंगे बट वो भी ज़रूरी हैं। तो spiritual theory is given by Fowler. Stage 0 होती है प्राइमल और अनडिफरेंशिएटेड फेथ, ये इन्फेंसी में देखने को मिलता है, यानी छोटा बच्चा है उसे कुछ नहीं पता, अनडिफरेंशिएटेड फेथ कर रहा है, मतलब इस पे करना है इस पे कर लो, इस पे करना है इस पे कर। तो अब ये प्राइमल और अनडिफरेंशिएटेड फेथ के बाद आता है इंट्यूटिव या प्रोजेक्टाइल फेथ। ये देखने को मिलता है 2 से 7 साल के बच्चों में। इसमें क्या होता है कि they believe that God is magical, ठीक है, वहां पे भी हमने पढ़ी थी ना अनएनिमेटेड चीजों में जान डाल देते हैं, तो here also they believe God is magical and parents के बिलीफ पे बिलीव करते हैं, ठीक है। अगर मैं बोलती हूँ कि बेटा आज रात को तो हनुमान जी आएंगे, हमें भूतों से बचाएंगे, तो the child will believe this. So parents के बिलीफ पे बिलीव करते हैं बच्चे। So this is called as intuitive और प्रोजेक्टाइल, मतलब जो पेरेंट्स प्रोजेक्ट कर रहे हैं उसी चीज पे बिलीव। नेक्स्ट प्रोजेक्टाइल फेथ के बाद आता है मिथिकल या लिटरल फेथ। इसमें बच्चे को भगवान मैजिकल नहीं लगता, ये 7 से 12 साल की उम्र में आती है। He believes God in the physical form, है ना। He starts knowing God through stories. जो भी वो अपने मम्मी पापा दादी दादू से स्टोरी सुनता है, फिजिकल फॉर्म में गॉड एग्जिस्ट करता है and he knows Gods through stories. Next आता है सिंथेटिक और कन्वेंशनल फेथ। ये एडोलेसेंट एज ग्रुप में आ जाता है। अब बहुत सारे लोग जो होते हैं वो इसी स्टेज पे आके स्टॉप हो जाते हैं, ठीक है, स्टॉप हो जाते हैं और एडल्ट तक इसी स्टेज में रहते हैं। ये वो वाली स्टेज है जहां पर ये बिलीव कर रहे थे, ठीक है भगवान है, मैं इस भगवान पे बिलीव करता हूं और मैं इसी भगवान की पूजा करूंगा। So they form their beliefs, they form their beliefs and follow it. कुछ लोग एंड तक इसी स्टेज में रहते हैं टिल डेथ, ठीक है, कि मैंने इस भगवान पे बिलीव किया है और एंड तक इसी पे बिलीव करके इधर उनकी स्टेज रुक जाती है। कन्वेंशनल फेथ, जो नॉर्मल कन्वेंशनल का मतलब होता है नॉर्मल जो सब करते हैं। बट कुछ लोग होते हैं वो नेक्स्ट स्टेज पे पहुंच जाते हैं, इंडिविजुएटिंग और रिफ्लेक्टिव फेथ। ये क्या होता है, इधर लोग ये जनरली लेट एडोलेसेंस में देखने को मिलता है। इस स्टेज पे क्या होता है कि they start thinking कि अच्छा मैं इस पे बिलीव कर रहा हूं, मैं ऐसा कर रहा हूं, तो क्या ये सही है? So they start questioning their own beliefs, they start questioning their own beliefs. Okay, सही गलत को ढूंढने लग जाते हैं। अगेन और उससे आगे जाते हैं, जब ये इंडिविजुएटिंग अपने ही चीज़ों को, अपने ही बिलीव्स को क्वेश्चन करने लग जाते हैं, फिर वो नेक्स्ट स्टेज पे आते हैं, कंजंक्टिव फेथ। कंजंक्टिव फेथ में क्या होता है कि वो सोचने लगते हैं कि लाइफ एक मिस्ट्री है। अपने बिलीफ्स को तो उन्होंने क्वेश्चन कर लिया पिछली स्टेज पे, now they start believing life is a mystery. ये किसी भी स्टेज पे आ सकता है लाइफ की, एडल्ट्स में भी आ सकता है, यंग एडोलेसेंस में भी आ सकता है, और वो उस मिस्ट्री को खोजने में लग जाते हैं। लास्ट स्टेज आती है यूनिवर्सलाइजिंग फेथ। इस स्टेज पे बहुत कम लोग पहुंचते हैं, very few people reach at this stage. जैसे महात्मा गांधी हो गए, है ना। इधर वो बिलीव करने लगते हैं कि हमारा जो पर्पस है मेन, वो है लोगों को सर्व करना, सर्विस ऑफ अदर्स।
जैसे मदर टेरेसा थी, है ना। तो ये सब उस स्टेज पे पहुंच चुके थे जहां उन्होंने अपने भगवान से, अपने आप से कोई लेना देना नहीं है। They feel that the main purpose of life is to serve other, is the service of others. तो इधर एग्जाम्पल है, बहुत कम लोग इस स्टेज पे पहुंच पाते हैं। महात्मा गांधी, मदर टेरेसा, ठीक है। अब इसे पिक्चर फॉर्म में देखते हैं। इधर से स्टार्ट हो रहे हैं अनडिफरेंशिएटेड फेथ, जो बच्चे में धीरे धीरे जो मम्मी पापा कहते हैं बिलीव करने लगता है भगवान मैजिक है, रात को हाथ जोड़ के सोता है, प्रेयर करता है खाने से पहले बच्चा। बाद में उसे समझ में आता है स्टोरीज के थ्रू कि नहीं, मैजिकल नहीं है, एक फिगर है जो स्टोरीज में एग्जिस्ट करती है। फिर धीरे धीरे वो अपने कन्वेंशनल फेथ पे आ जाता है कि हर रोज़ सुबह मुझे मंदिर जाना है, शाम को मंदिर जाना है, जोत बत्ती करनी है, तो ये कन्वेंशनल हो गया। इस स्टेज पे आके लोग रुक जाते हैं, बट कुछ लोग आगे बढ़ते हैं, अपने आप को क्वेश्चन करते हैं, सोसाइटी को क्वेश्चन करते हैं, यूनिवर्सल फेथ पे पहुंच जाते हैं कि main purpose is the service of the poor, service of the nation, ठीक है। इसके बाद हम लास्ट थ्योरी पे आते हैं। साइकोसोशल पढ़ी बाय एरिक्सन, साइकोसेक्सुअल पढ़ी सिगमंड फ्रूइड, जीन पेजेट की हमने पढ़ी इंटेलेक्चुअल थ्योरी, उसके बाद हमने पढ़ी स्पिरिचुअल थ्योरी बाय फाउलर। अब लास्ट है हमारी लॉरेंस कोलबर्ग ने दी है। तीन मेजर लेवल्स में डिवाइड किया है। बेसिकली इस थ्योरी का पर्पस क्या है कि हर सिचुएशन में एक इंडिविजुअल कैसे एक्ट करेगा, एक बच्चा क्यों एक्ट करेगा उस सिचुएशन में, उसका बिहेवियर कैसा होगा किस स्टेज पे। तो इसे इसने डिवाइड किया है थ्री पार्ट्स में, pre conventional, conventional and post conventional. तो प्री कन्वेंशनल में क्या होता है कि जो बच्चे का बिहेवियर होता है it depends on the reward and the punishment. तो स्टेज 0 में होता है 0 to 2 years का बच्चा, उसके लिए गुड क्या होता है, what he likes. छोटे बच्चे को जो पसंद है वो अच्छा है, बैड क्या है, जो उसे नापसंद है, he does not like, वो उसके लिए बैड हो गया। तो सिंपल है, जो उसे पसंद है वो अच्छा है, जो उसे नापसंद है वो गंदा है। 2 to 3 years में क्या आता है, ओबीडियंस एंड पनिशमेंट। इधर वो समझ जाता है कि अगर मैं बात मानूंगा तो मुझे चॉकलेट मिलेगी, ओबीडियंस एंड पनिशमेंट।
तो ओबीडियंस और पनिशमेंट की स्टेज में क्या होता है कि बच्चे को समझ में आ जाता है अगर मैं बात मानूंगा तो मुझे चॉकलेट, टॉफी, टॉयज मिलेंगे, और अगर मैं बात नहीं मानूंगा तो मम्मी पनिशमेंट देंगी, मम्मी बोल देंगे कि आज टीवी नहीं देखेंगे, आज आपको ये चीज़ नहीं मिलेगी। तो 2 to 3 years में आती है। 4 to 7 years में क्या आती है, बच्चा वो काम करता है जो उसके लिए अच्छा होता है, ठीक है, he do things which are good for him. तो इसका भी यही मतलब है। अगर हम देखें इंस्ट्रूमेंटल हेडोनिज्म, इंस्ट्रूमेंटल हेडोनिज्म का मतलब ही यही है कि बच्चा सेल्फिश हो जाता है, अपने को जो अच्छा लगता है वही करता है। नेक्स्ट आते हैं कॉन्क्रीट रेसिप्रोकिसिटी, ये भी एक इंपॉर्टेंट टर्म है। इसका मतलब होता है बच्चा बिलीव्स कि जैसा उसने किया है वैसा मुझे करना है। उसने एक थप्पड़ मारा है, मैं भी एक थप्पड़ मारूंगा। उसने मुझे एक चॉकलेट दी है या लंच शेयर कराया है तो अगले दिन मैं भी उसे लंच शेयर कराऊंगा। तो कॉन्क्रीट रेसिप्रोसिटी का मतलब है he does same action that is done with him. तो उसे लगता है जो उसके साथ हो रहा है वही उसे करना चाहिए, वो उसी चीज को हम गुड कहते हैं, ठीक है। तो उसके गुड और बैड का बिलीफ होता है जो मेरे लिए अच्छा है, he does things which he believes that are good for him, instrumental hedonism and concrete reciprocity, जो उसे लगता है कि उसके साथ हुआ है वो खुद करेगा सामने वाले के साथ तो वही अच्छा है। नेक्स्ट स्टेज आ जाती है 7 to 9 years, जहाँ पे बच्चा सोशली सेंसिटिव बन जाता है, वो अप्रूवल सीक करता है कि अच्छा ये मुझे देख रहे हैं अंकल, अगर मैं ऐसा करूँगा तो हील जज मी एंड हील से कि अरे ये तो बहुत अच्छा बच्चा है। तो इधर आता है good boy good girl concept, ठीक है, good boy good girl, where जो उसके सारे एक्शंस होते हैं they gain approval and acceptance according to their actions. तो they are very aware कि मुझे तारीफें चाहिए। तो ये स्टेज होती है 7 to 9 years. Post conventional कब आ जाती है? Mid school, higher middle school में आ जाती है। इधर बच्चे को एक्सेप्टेंस नहीं चाहिए, बट उसे ये पता है कि ये चीज़ सोशली सही है या सोशली गलत है, तो he does things according to the laws and conscious orientation, ठीक है। लास्ट स्टेज अगेन स्टेज होती है यूनिवर्सल एथिक प्रिंसिपल ओरिएंटेशन। ये है सबसे अल्टीमेट स्टेज जो कि बहुत कम लोगों में आती है। फिर से इधर बच्चा प्रिंसिपल्स डेवलप कर लेता है कि बहुत स्ट्रॉन्ग प्रिंसिपल्स, कि मैं अपने प्रिंसिपल्स मैं अपने प्रिंसिपल्स फॉलो करूंगा, चाहे वो गलत है चाहे वो सही है। ठीक है, अगर मेरे को लगता है smoking is bad, this is my principle, मैं इस पे स्टिक रहूंगा। अल्कोहल is bad, और उसी के अकॉर्डिंग मैं एक्ट करूंगा। ना तो मुझे पीयर्स का फर्क पड़ रहा, ना सोशल नॉर्म्स का फर्क पड़ रहा। So he behaves according to his own principles and ethics. तो यहाँ पे खत्म होती हैं हमारी 5 थ्योरीज जो हमने पढ़ी हैं। सी, छोटा बच्चा जो होता है उसे अवॉइडिंग पनिशमेंट होती है, ठीक है, जो स्टेज 1 थी। फिर आता है सेल्फ इंटरेस्ट, जो हमने बोली थी कि आज तो टॉफ़ी मिलेगी, चॉकलेट मिलेगी। उसके बाद सेल्फ इंटरेस्ट वाली आ गई कि वही काम करेगा जो उसके लिए अच्छा है, उसे लगता है उसके लिए सही है। फिर good boy good girl attitude आ गया था प्री कन्वेंशनल के बाद कन्वेंशनल स्टेज पे, और उसके बाद वो मॉरल्स और लॉ के अकॉर्डिंग, सोसाइटी के अकॉर्डिंग और एंड अपने प्रिंसिपल्स के according, post conventional stage above 13 years. ठीक है, तो ये हमारी सारी थ्योरीज हो गई। Very important, listen again, revise again, make short notes, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस हैं इस पे। इधर थोड़े बहुत क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है on assessment which is not a reaction of a pre school child to the understanding of death. तो प्री स्कूल सबसे पहले हमने देख लिया, प्री स्कूल यानी 3 to 6 years. इसका बच्चे की मैजिकल थिंकिंग होती है फर्स्टली, अगर हम एक थ्योरी देखें। दूसरी थ्योरी के अंदर जो पेरेंट्स बोलते हैं वो उस पर बिलीव करता है 2 to 7 years. तो अब देखते हैं, he believes death is temporary. Yes, he believes कि उसकी कोई जैसे गुड़िया मरती है जिंदा हो जाती है, ऐसे कोई और मरता है तो जिंदा हो जाता है। मैजिकल थिंकिंग होती है, ठीक है। Believes that dead person can be brought back to life, yes. Believes that death is universal. क्या वो प्री स्कूल ये ऐसा समझता है कि आज इसकी मृत्यु हो गई है तो अब वो जिंदा नहीं होगा? नहीं, ये समझ नहीं होती प्री स्कूल वालों को। उन्हें ऐसा लगता है कि ये अभी आ जाएगा, थोड़े दिनों में आ जाएगा, ये घूमने गया है कहीं। So this is the answer, ठीक है, C is the answer. Pre school except पूछा है, ठीक है, which is not a reaction, क्या रिएक्शन नहीं है बच्चे का, तो he does not believe that death is universal. Believes bad thought causes death, yes, ये हमने देखा था कि बच्चे को ऐसा लगता है कि जो मैंने सोचा है वैसा ही होता है, अगर मैं गंदा सोच रहा हूँ तो डेथ आती है। So yes, he does not believe that death is universal. Next is the fundamental way of interaction between parents and babies. ये भी हमने देखा था कि सेंसेस के थ्रू होता है, सेंसरी मोटर होता है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है इसमें टच थेरेपी, जो कि हम बोलते हैं कि मसाज देनी चाहिए बच्चों को, छोटे बच्चों को। It is a form of therapy. And फिर हम बोलते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट टॉयज फील कराने चाहिए, सॉफ्ट क्या होता है, हार्ड टॉयज क्या होते हैं। सो टच, ठीक है, टच बेबीज और पेरेंट्स के बीच का मेन इंटरेक्शन होता है टच। ऑब्वियसली ये सब भी होते हैं sensory motor interactions, but main is touch. So the touch is the answer here. Next is according to the Kohlberg's theory. अब हम जाएंगे, अच्छा कोलबर्ग्स ने मॉरल थ्योरी दी थी मॉरल डेवलपमेंट की। The child follows rules to please others, मुझे दूसरों को प्लीज करना है, है ना। ये हमने क्या पढ़ा था, गुड बॉय गुड गर्ल। तो ये कौन सी एज पे आता है? ये स्कूल एज पे आता है, ठीक है, स्कूल एज पे बच्चे को आता है कि मैं वही एक्शन करूं जिससे मैं सोशली एक्सेप्ट हूं, तो ये आता है स्कूल एज पे। नेक्स्ट है फ्रूइड, सिगमंड फ्रूइड ने दी थी, ओके, साइकोसेक्सुअल थ्योरी दी थी। तो ग्रेटिफिकेशन अपनी bodily secretions, very simple, anal stage, यहां मैंने बता दिया था, ब्लैडर बॉवल कंट्रोल, उसी से ग्रेटिफिकेशन मिलता है बॉडीली सिक्रीशन से। According to Jean Piaget's theory, again Jean Piaget's ने थ्योरी दी थी intellectual and cognitive development. The following are the intellectual development of the child between 2 to 7 years. 2 to 7 years पे पहुंच गए हम जीन पेजेट वाली थ्योरी में। तो क्या क्या था वहां? मैजिकल थिंकिंग होगी बच्चे की, एनिमिज्म होगा, सेंट्रेशन होगा, बट ऑब्जेक्ट परमानेंस कहाँ आया था? ये एक्सेप्ट पूछ रहा है। ऑब्जेक्ट परमानेंस आया था 8 to 12 months में, जहां बच्चा समझ जाता है कि अगर मुझे सॉफ्ट टॉय नहीं दिख रहा, वो है, गायब नहीं हुआ, तो ये 8 to 12 months में आ जाता है, not between 2 to 7 years. तो this is the answer. 2 to 7 years के बिटवीन मैजिकल थिंकिंग आती है, एनिमिज्म आती है, सेंट्रेशन आती है। नेक्स्ट हमारा आता है कि understanding of one of the following theories is the most important for the pediatric nurse to plan health education. ये भी हमने अच्छे से समझ लिया था, हमने डिस्कस भी कर लिया था कि health education according to the Jean Piaget theory, Jean Piaget theory of cognitive development, ताकि सिस्टर्स को पता चले हमें हेल्थ एजुकेशन पिक्चर्स के थ्रू देनी है, बुक्स के थ्रू देनी है या फिजिकल डेमोन्स्ट्रेशन के थ्रू देनी है। Kohlberg's theory of moral development में तो था कि मॉरली बच्चा बिहेव कैसे करेगा किसी भी सिचुएशन में। बैंडूरा सोशल लर्निंग थ्योरी होती है कि बच्चे का सोशल एनवायरनमेंट कैसा है जिसके अकॉर्डिंग बच्चा बिहेव करता है। अगेन ब्रॉनफेनबेनर्स इकोलॉजिकल थ्योरी होती है कि जो बच्चे की डेवलपमेंट है वो उसके रिलेशंस कैसे इफेक्ट कर रहे हैं उसे, near relations and distant relations. तो ये हो गया इसका आंसर। नेक्स्ट आता है the nurse is assessing the psychosexual development of a 4-year-old। तो हम कहाँ पहुंच जाएंगे? फैलिक स्टेज में।
In a well baby clinic child visit. According to Sigmund Freud, which is the expected psychosexual behaviour? क्या एक्सपेक्ट करेंगे? फैलिक स्टेज पहुंच गए, फैलिक स्टेज में। ओरल स्टेज हमारी इन्फेंसी में होती है, anal stage 1 to 3 years, 3 to 6 years, 4 साल का बच्चा पूछा है। फिर लेटेंसी स्टेज आ जाती है 6 to 12 years school age में। ठीक है, तो आंसर आ गया हमारा। Which age group identifies illness as a punishment of misdeeds? तो अगेन ये वही बच्चा होगा 3 to 6 years वाला, जहां उसे लगता है कि मैंने जो सोचा है वो गलत है, मेरे साथ ऐसा होगा तो मुझे पनिशमेंट मिलेगी। तो again this is the pre school age. ठीक है, इस बच्चे को तो हमने पढ़ा था कि इसे पता है कि गुड डीड्स जो मेरे लिए अच्छा है वो दूसरों के लिए अच्छा है, ये वाला बच्चा ऐसा था। बट ये जो हमारा टॉडलर था फिर वो थोड़ा और बड़ा हुआ, बट प्री स्कूल में उसे समझ में आ गया, उसे ऐसा लगने लग गया कि जो मैं करूँगा तो मुझे मिसफॉर्चून होगा, अगर मैं गलत करूँगा तो मुझे पनिशमेंट मिलेगी। ठीक है, ये हमने पढ़ी थी फर्स्ट वाली थ्योरी में। Next question is 8 years, Rahul है जिसे डिफिकल्ट टाइम है फ्रेंड्स बनाने में स्कूल में, not being chosen on the play team, completing homework, उसे एप्रिसिएशन नहीं मिल रहा पेरेंट्स से। तो सिगमंड फ्रॉइड नहीं सॉरी एरिक्सन थ्योरी के according failure at this stage of development results in, जहां पे हमने पढ़ा था इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आ जाता है। जब बच्चा स्कूल ईयर्स में होता है 6 to 12 years, he is trying to establish himself, तो इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आ जाता है। तो this is feeling of inferiority. Guilt shame कहाँ था? टॉडलर एज ग्रुप में। ठीक है, कुछ तोड़ दिया शर्मा के बैठ गया। इधर हमने पढ़ा था ना ऑटोनॉमी एंड शेम। गिल्ट कहाँ आता है? यहाँ पे इसे आ जाता है प्री स्कूल वालों में। पर्पस ड्रिवन होता है, उन्हें पता है क्या कर रहे हैं, बट अगर वो ओवर स्टेप कर देते हैं तो उन्हें गिल्टी फीलिंग होने लग जाती है। And a poor self of sense next stage में आता है, जहां वो पीयर ग्रुप में अपने आप को इस्टेब्लिश करने की 12 से 15 साल यंग एडल्ट्स पर वो इस्टेब्लिश नहीं कर पाते तो उन्हें पुअर सेंस ऑफ सेल्फ आ जाता है। तो इधर अगर वो स्पोर्ट्स में एक्टिविटीज में नहीं इस्टेब्लिश कर पा रहे तो उन्हें इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आता है। Next is to encourage an infant's cognitive and psychosocial development, parents और केयर गिवर्स को क्या करना चाहिए? तो cognitive और psychosocial development पे आते हैं। तो साइकोसोशल अगर इन्फेंट है, साइकोसोशली अगर हम उसकी डेवलपमेंट देखते हैं और cognitive development, sensory motor development देखते हैं, तो बच्चे को क्या करना चाहिए? अकेले छोड़ देना चाहिए, पूरा दिन अकेले खेलता रहे? नो।
उसे हमेशा स्ट्रिक्टली बिहेव करना सिखाना है। इन्फेंट है तो हमारा ये इन्फेंट वाले में पनिशमेंट, ओबीडियंस, ये वाली तो कोई थ्योरी नहीं है। पांचों को भी अगर कंबाइन किया जाए तो इस स्टेज पे हम छोटे बच्चे को नहीं कह सकते कि ये सही है, ये गलत है, तुझे ये करना है, तुझे ऐसा करना है, नो। बट क्या हम उसे कांस्टेंट लव और केयर दे सकते हैं और थोड़ा थोड़ा उसके साथ उसके प्ले में एंगेज हो सकते हैं? Yes. Keep the baby with them all the time so that he or she is safe? No. This will stop the development of the child. This will stop the psychosocial development, mental development. तो हमेशा उसे साथ भी नहीं रखना, हमेशा अकेले भी नहीं छोड़ना, डांटना मारना नहीं है, एक लविंग और कंसिस्टेंट एनवायरनमेंट देना है केयर का, और थोड़ा थोड़ा बीच बीच में उनको अपने प्ले में इंक्लूड करना है। So this is that. Thank you so much. It has been a very difficult topic for you guys, I know. थोड़ा सा प्रैक्टिकल से हट के थ्योरेटिकल टॉपिक है, बट क्वेश्चंस आते हैं। क्विकली देख लेते हैं हमने क्या क्या पढ़ा। हमने साइकोसोशल थ्योरी पढ़ी जो एरिक्सन ने दी थी, फिर हमने साइकोसेक्सुअल थ्योरी पढ़ी सिगमंड फ्रॉइड वाली, जिसमें इनिशियल स्टेज होती है ओरल, एनल, फैलिक, जेनाइटल, है ना, ये वाली थ्योरी पढ़ी। नेक्स्ट हमने पढ़ी cognitive development वाली थ्योरी जो जीन पेजेट ने दी है, जिसके अकॉर्डिंग नर्स प्लान करती है कि किस तरह के गेम्स बच्चों को देने हैं। नेक्स्ट आती है फॉलोज की स्पिरिचुअल थ्योरी, जहां पे हमें पता लगता है कि भगवान पे बिलीव कैसे बच्चा डेवलप करता है। लास्ट थी कोलबर्ग्स की मॉरल थ्योरी, सिचुएशंस में बच्चा बिहेव कैसे करता है, प्री कन्वेंशनल, कन्वेंशनल, जिसपे क्वेश्चन आया good boy bad boy school age में, एंड then post conventional जहां वो मॉरल्स और सोसाइटी के रूल समझ जाता है। Now your books have abundance of MCQs इस टॉपिक से रिलेटेड, तो अच्छे से इस लेक्चर को दोबारा एक बार सुनो, नोट्स बनाओ अपने शॉर्ट में एंड MCQ solve करने की कोशिश करो। कोई भी डाउट हो write in comments, I will get back to you. Thank you, bye.